Hello everyone, success with aarambh online education में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं एम एस चौहान। आशा करता हूं कि आप सब कुशल मंगल होंगे। देखिए दोस्तों, सोमवार से शनिवार तक डेली बेसिस पे करंट अफेयर्स आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। आज रविवार है और आज का दिन ऑफ है। लगातार यह सीरीज हम आपके लिए चला रहे हैं। तमाम पत्र पत्रिकाओं और सरकारी वेबसाइट से जो भी इंपॉर्टेंट डाटा होता है उसको कलेक्ट करके एमसीक्यूज के रूप में आप तक प्रस्तुत किया जा रहा है। आपको कोई भी महंगे कोर्स खरीदने की ज़रूरत नहीं है। करंट अफेयर्स के नाम पर बहुत सारे लोग आपसे प्रति महीने के हिसाब से एक दो हज़ार रुपये ले रहे हैं, जो वाजिब नहीं है। Success with aarambh online education आपके लिए यह मुहिम कर रहा है कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको चीज़ें मिलें। और हमारा ध्येय ये है कि किसी तरह के प्रपंच और जंजाल में नहीं पड़ना है विद्यार्थियों को। यहाँ पर हम डेली बेसिस पे जो करंट करा रहे हैं उतना करना है आपको, और साथ में अपना ट्रेडिशनल जीके की तैयारी करते रहें। ट्रेडिशनल जीके के लिए भी स्पेशल अलग-अलग टॉपिक पे जहाँ से परीक्षाओं में प्रश्न बनते हैं उन सवालों को मैं आप तक लेके आता हूँ और हूबहू वही छपेंगे। आप बस विश्वास रखें success with aarambh online education पे, और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इतनी सारी मेहनत आप लोगों के लिए की जा रही है और आपसे हम भी ये उम्मीद करते हैं कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आप तक पहुंचे और आपकी तैयारी बिल्कुल सही दिशा में हो। तो ज़्यादा समय गंवाए न करते हुए हम बात करते हैं आज के टॉपिक की। आज का टॉपिक है सामाजिक सुधार आंदोलन। देखो, इस टॉपिक से हर परीक्षा में एक से दो प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि जो सोशल रिफॉर्म्स है वो हिस्ट्री का पार्ट भी है। जो भारत में पुनर्जागरण की शुरुआत हो रही थी वहां से इस बात की शुरुआत भी हुई थी कि कैसे ये नए नए रिफॉर्म्स जो आ रहे हैं हमारी कंट्री में उनके लिए कोई एक्ट भी लाया जाए, क्योंकि रिफॉर्म्स केवल आ, समाज को बताने से कि ये सही है या गलत है या नैतिक है अनैतिक है, ये सब होने से काफ़ी नहीं होगा। अब हमें बिल्कुल रिफॉर्म्स के लिए कुछ अनुशासन लाने होंगे, कुछ कानून लाने होंगे। उस कानून के अनुसार ही हम इस अधिनियम को हम देखने की कोशिश करेंगे। किन किन लोगों ने प्रयास किया उसके लिए ऑलरेडी मैं राजा राम मोहन राय और राधा कृष्ण, तमाम जो सोशल रिफॉर्मर्स हैं उनके बारे में ऑलरेडी वीडियो इसी प्लेटफॉर्म पे आपको मिल जाएंगे। सामाजिक क्षेत्र में जिन्होंने काम किया है उनके बारे में भी आपको इसमें पूरी प्लेलिस्ट दे रखी है हिस्ट्री की, उसको आप देखें जाके। आपको टू द पॉइंट बात की गई है, ज़्यादा कोई वक्त ज़ाया नहीं किया गया है, क्योंकि अधिकतर यूट्यूबर्स क्या कर रहे हैं कि एक छोटे से टॉपिक को घंटों घंटों खींचने की, अलग अलग पार्ट में खींचने की कोशिश कर रहे हैं, जो वाजिब नहीं है। तो आज हम बात करेंगे samajik sudhar adhiniyam की। देखो, जो भी लोग SSC की परीक्षा दे रहे हैं, UPPCS की दे रहे हैं, RPSC, तमाम परीक्षाओं में बिल्कुल ये बिल्कुल मोस्ट इंपोर्टेंट है और यहां से प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। सामाजिक samajik sudhar adhiniyam की बात करें तो samajik sudhar adhiniyam के क्षेत्र में पहला एक्ट बहुत ही पॉपुलर रहा था, शिशु वध प्रतिबंध अधिनियम। देखो, उस समय मिडावल एज में बहुत सारे लोग जो राजा प्रशासन के अंग थे वे लड़कियों का, कन्याओं का हत्या कर रहे थे और साथ ही इसमें जो लड़कों की संख्या बहुत कम थी, जो कन्या थी उनका वध करके कहीं न कहीं बहुत सारे अलग अलग वेरियस इश्यूज थे इसके लिए, क्योंकि वो कन्या को वध इसलिए कर रहे थे कि एक पहला मामला तो ये था कि कन्या को दहेज देना पड़ेगा और उस समय जो लड़का होना या पुत्र होना बहुत वैभव और गौरव की बात मानी जाती थी, तो इस हिसाब से ये कुप्रथा उस समाज में विद्यमान थी। तो हम बात करेंगे जो सोशल रिफॉर्म्स में सबसे बड़ी बात ये देखेंगे कि शिशुवध प्रतिबंध के क्षेत्र में कौन सबसे आगे खड़ा हुआ था, इस कुप्रथा को नष्ट करने में कौन सबसे आगे खड़ा हुआ था। तो देखो, एक गवर्नर जनरल आए थे जिनका नाम था वेलेजली। बहुत ही इनका शासन शानदार रहा था, गुड एडमिनिस्ट्रेटर कहे जा सकते हैं। 1798 में इन्होंने एक एक्ट लाकर शिशु हत्या पर प्रतिबंध कर दिया था। ठीक है, तो जरूर याद रखें किस समय एक्ट लेके आए थे, 1798 में, और शिशुओं पर जो हत्या हो रही थी उस हत्या पर प्रतिबंध लगा दिया था। अब बात करते हैं सती प्रथा। देखो ये बहुत पॉपुलर है, इतिहास में कोई भी परीक्षा हो कहीं ना कहीं विलियम बेंटिक, राजा राम मोहन राय पे प्रश्न आते ही हैं। राजा राम ने कौन सी सभा की स्थापना की थी, उन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना कब की थी, कौन सी आत्मसभा की स्थापना कब हुई थी, ये तमाम प्रश्न हम देखते आए हैं, चाहे UPSC की पैटर्न में बात करें या RPSC की या फिर UPPCS में, सभी जगह ये प्रश्न आपको देखने को मिलते हैं। तो यहाँ हम देखेंगे कि सती प्रथा अधिनियम लॉर्ड विलियम बेंटिंक द्वारा लाया गया। कब लाया गया था? अठारह सौ उनतीस में, और पूर्णतः सती प्रथा पर प्रतिबंध किया गया था। इसके बाद भी बहुत सारे ऐसे ऐसे उदाहरण मिले हैं जहां पर इस एक्ट को लाने के बाद भी कहीं ना कहीं सती प्रथा हुई है, सतियां हुई है। राजस्थान में हाल ही में हुई है, आप देख सकते हैं, बहुत बड़ा इशू हुआ था इस पे। तो इस तरह से सती प्रथा को, इस कुप्रथा को बंद करने में राजा राम मोहन का बहुत बड़ा हाथ माना जाता है। राजा राम मोहन राय बहुत ही एमिनेंट पर्सनैलिटी थे, बहुत विद्वान व्यक्ति थे और उन्होंने इस प्रथा को बंद किया। और उस समय के गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड विलियम बेंटिक। ठीक है, अगला एक एक्ट था दास प्रथा अधिनियम। जो स्लेवरी था उसके लिए भी अंग्रेजों ने अलग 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 अधिनियम लेके आने की शुरुआत कर दी थी, लेकिन स्लेवरी के क्षेत्र में भी जो इंग्लिश थे उन्होंने उनकी सोच और उनके एडमिनिस्ट्रेशन की दिशा दिखाई कि क्या ऐसे भी तो अधिनियम लाए जा सकते हैं जिसमें दासता भी एक जुर्म माना जाए। तो अंग्रेजों ने लॉर्ड एलनबरो के नेतृत्व में 1843 में क्या लेके आए? दासता प्रतिबंध अधिनियम। ये 1833 के एक्ट के तहत लाया गया था। तो याद रखें किस एक्ट के तहत दासता प्रतिबंध अधिनियम लेके आया गया था या दासता पर प्रतिबंध कर दिया गया था, तो हम बात करेंगे 1833 के अधिनियम के द्वारा। हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है।
और उस समय के गवर्नर जनरल थे लॉर्ड कैनिंग। कैनिंग का शासन था अठारह सौ छप्पन में। हिंदू विधवा पर हम बात करें तो जो हिंदू महिला विधवा हो जाती थी उनके विवाह को पुनः अनुमति देकर पुनः विवाह करने के लिए यह एक्ट लाया गया, क्योंकि कई तरह की सामाजिक और जो शास्त्रीय भ्रांतियां थी उन कारण से विधवाएं विवाह नहीं कर सकती थी। तो उस लिहाज से हम बात करें कि लॉर्ड कैनिंग का काल बहुत ही गुड एडमिनिस्ट्रेशन का काल, गुड गवर्नेंस का काल कहा जा सकता है और उस समय हिंदू विधवा विवाह की अनुमति दी गई। ठीक है, अब बात करते हैं नेटिव मैरिज एक्ट। देखो, अंतर्जातीय विवाह आज भी एक बहुत बड़ा स्टिग्मा है हमारी सोसाइटी के लिए। तो उस समय तो आप मान ही सकते हैं कि जब 1872 में क्या ही बात रही होगी उस समय। तो अब हम देखते हैं कि नेटिव मैरिज एक्ट को लॉर्ड नॉर्थब्रुक के समय लेके आया था और अंतर्जातीय विवाह को अनुमति दी गई अठारह सौ बहत्तर के अधिनियम के द्वारा। और नेटिव मैरिज एक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, अठारह सौ बहत्तर में पास हुआ था और अंतर्जातीय विवाह को अनुमति दी गई थी लॉर्ड नॉर्थब्रुक के द्वारा। अब एज ऑफ कंसेंट एक्ट, देखो वी एम मालाबारी के क्षेत्र का ये एक्ट है और उस समय उनके क्षेत्राधिकार में ये एक्ट आया था। तो एज ऑफ कंसेंट, ठीक है, किसी एज को लेकर चिंता होना, ये लेसडाउन का समय था जो गवर्नर जनरल थे लेसडाउन, और 1891 में लड़की की विवाह को लेकर कंसेंट हुआ और कितनी एज होनी चाहिए उस पर बहुत सारा डिस्कशन हुआ, अलग अलग कमेटियां बनी, लेकिन फाइनली ये बात हुई इस एक्ट के तहत कि लड़की के विवाह की आयु 12 वर्ष निर्धारित की न्यूनतम, इससे अधिक होगी तो विवाह के लिए योग्य और 12 वर्ष से कम होगी तो ये योग्य नहीं है। इस तरह के अलग अलग कानून लाए जाते हैं। हालांकि इसके बाद शारदा एक्ट हम पढ़ेंगे और शारदा एक्ट में तो लड़की के विवाह की न्यूनतम आयु 14 वर्ष कर दी गई और लड़के की न्यूनतम आयु 18 वर्ष कर दी गई। हालांकि फिर चेंजेस आए अभी हिंदू मैरिज एक्ट में, और अब अभी देखा जाए तो लड़के की विवाह की आयु 21 वर्ष और लड़की की न्यूनतम विवाह आयु 18 वर्ष कर दी गई है। तो शारदा अधिनियम लॉर्ड इरविन के समय में आया था, याद रखें। शारदा अधिनियम किसके समय में आया था? लॉर्ड इरविन के समय। और इरविन के समय 1930 में आया था और इस समय विवाह के लिए लड़की की न्यूनतम आयु 18 वर्ष और लड़के की न्यूनतम आयु 21 वर्ष निर्धारित की गई। इस तरह से सारे सोशल रिफॉर्म्स के जो एक्ट बने थे हमने कवर कर लिए। आपको जरूरत है इस वीडियो को बार-बार देखने की और इसे याद करने की, ताकि यहां से आपको बेहतरीन प्रश्न मिलेंगे आने वाले परीक्षाओं में। Thank you for watching me और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching me.